हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 अप्रैल 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे आज थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज़ के साथ ही। हम लोग कंटिन्यू देख रहे हैं कि इलेक्शन प्रोसेस में कई सारी चीज़ें जो डिस्कस की जा रही है। इसी कॉन्टेक्स्ट में कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा अपना मैनिफेस्टो या घोषणा पत्र या इन्होंने इसका नाम दिया न्याय पत्र, ये लॉन्च किया है। इसमें कुछ बातें बताई गई जिसके बारे में पढ़ना चाहिए कि मान लेते हैं कल को कांग्रेस की सरकार आती है, नहीं आती वो तो लोग डिसाइड करेंगे, लेकिन आज आती तो ये क्या करेंगे। यानी मैनिफेस्टो का मतलब होता है इलेक्शन से पहले हमारा ये घोषणा है, हम ये डिक्लेयर करते हैं कि हम ये सब चीज़ें करेंगे। कांग्रेस ने प्रॉमिस किया कि पहली बात तो जो 50% की कोटा कैप है, अभी आप रिजर्वेशन में देखेंगे 50% की लिमिट लगी हुई है, हम इसको हटाएंगे। हालांकि जो 50% की लिमिट ऑलरेडी 60% हो चुकी है, क्योंकि 10% जो है वो आप देखेंगे कि 10% जो ऑलरेडी ई डब्ल्यू एस के साथ अगर आप ऐड करते हैं तो 60% के आसपास जो है वो रिजर्वेशन बनता है, लेकिन इस लिमिट को हटाया जाएगा। इसके अलावा इन्होंने क्या इंपॉर्टेंट बातें बोली गई इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहले तो इन्होंने कहा कि हम लोग जस्टिस के लिए 5 पिलर्स पर काम करेंगे, सेंट्रल थीम होगी। आ, यहाँ पर एलिगेशन लगाया गया कि लोकसभा में जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन और डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, हम प्रोटेक्ट करेंगे, दुनिया का सबसे बड़ा और सुरक्षित कॉन्स्टिट्यूशन बना देंगे। 25 गारंटी इन्होंने दी है, 25 पेज का ये मैनिफेस्टो है और इसको न्याय पत्र डॉक्यूमेंट फॉर जस्टिस के नाम से दिया गया है। 5 न्याय और 5 पिलर ऑफ जस्टिस के नाम से इन्होंने बताया है। सबसे इंटरेस्टिंग इन्होंने कहा कि एक राइट टू अप्रेंटिसशिप लेकर आएंगे, यानी जो डिप्लोमा होल्डर या जो डिग्रीज करते हैं, ग्रेजुएट्स हैं, उनको 25 साल से कम की अगर वो एज है तो उनको 1 साल के जो है अप्रेंटिस दी जाएगी और उनको 1 लाख रुपए उस दौरान दिए जाएंगे। इसके अलावा मिनिमम सपोर्ट प्राइस को इन्होंने कहा कि हम लीगल राइट बनाएंगे। 30 लाख वैकेंट गवर्नमेंट पोस्ट को जो, जो है उसको भरा जाएगा। 50% की जो कैप लगी हुई है रिजर्वेशन को लेकर S C, S T, O B C के कॉन्टेक्स्ट में उनको बढ़ाया जाएगा। 10% का जो रिजर्वेशन है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को लेकर इसको हर एक इंस्टीट्यूट में इम्प्लीमेंट करेंगे। अग्निपथ रिक्रूटमेंट स्कीम जो है आर्म फोर्सेज के लिए इसको स्क्रैप करेंगे। आ, राजस्थान मॉडल है एक यूनिवर्सल हेल्थ केयर, इसको लागू करेंगे और 25 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस हम प्रोवाइड करेंगे। मोस्ट इंटरेस्टिंग इन्होंने कहा है कि महिलाओं के लिए रिजर्वेशन में 50% का रिजर्वेशन लागू करेंगे, जो कि अपने आप में डिबेटेबल भी रहेगा, ये सही है गलत है वो तो अपनी जगह है, लेकिन ये इंटरेस्टिंग स्टेप है इनका। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो वन थर्ड रिजर्वेशन है महिलाओं के लिए लोकसभा सॉरी पार्लियामेंट के अंदर या लेजिस्लेटिव के अंदर, वो 2025 से ही हम लागू करेंगे, जो अभी दो हज़ार उनतीस तक प्लानिंग की जा रही है। लेकिन एक सब्जेक्ट पर थोड़ा साइलेंट हो गए हैं, वो है ओल्ड पेंशन स्कीम, जो कि काफ़ी ज़्यादा इन्होंने प्रॉमिस करी थी, उस पर ये साइलेंट है, कोई वर्ड इनका आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि इंस्टीट्यूशन का जो मिसयूज़ हो रहा है वो सब चीज़ें हैं, और हम लोग एक बेटर कंडीशन के अंदर अच्छा इलेक्शन लड़ रहे हैं और अच्छे रिजल्ट्स भी देखने को मिलेंगे, ये चीज़ें इन्होंने बताई है। इसके बाद सेकेंड एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, वो है उत्तर प्रदेश में मदरसा को जो रेगुलेट करने वाला लॉ है उसको हाई कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया था, अब उसको सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर दिया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो स्ट्रक डाउन किया था लॉ को, जो डायरेक्शन देता है कि भाई जो बच्चे मदरसा के अंदर पढ़ते हैं उनको रेगुलर स्कूल के अंदर ट्रांसफ़र किया जाए, सुप्रीम कोर्ट ने उस ऑर्डर को फिलहाल स्टे किया है। तो ये लॉ पढ़ते हैं क्या एग्जैक्टली और सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो जजमेंट है, जिसमें 20 साल पुराना उत्तर प्रदेश का लॉ है जो रेगुलेट करता है मदरसा को, और ऑर्डर किया था कि भाई इसके अंदर जो बच्चे पढ़ते हैं उनको रेगुलर स्कूल के अंदर भेजा जाए। तो थ्री जज की जो बेंच है, जिसको हेड किया गया डी वाई चंद्रचूड़ जो हमारे चीफ जस्टिस है उनके द्वारा, उन्होंने फ्रीज किया कि इसका इम्प्लीमेंटेशन भी नहीं होगा और फ्रीज किया जाएगा बाईस मार्च की जो जजमेंट है। इसके बाद उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कहा कि हम इस वर्डिक्ट को एक्सेप्ट करते हैं और इससे सीखते हैं। क्या है पूरा मामला। बेसिकली स्टेट का ये क्लेम करता है कि उत्तर प्रदेश का जो Uttar Pradesh board of Madrasa education act 2004 है, इसके अंदर कहीं ना कहीं इन्होंने कहा कि मदरसा के अंदर जो एजुकेशन है वो कहीं ना कहीं चैलेंजिंग होती है। दूसरा, एक इस एक्ट, ये एक्ट जो थ्रेटन थ्रेटन करता है सेकुलरिज्म के बेसिक प्रिंसिपल प्रिंसिपल को और basic structure of the constitution जो 1973 में Kesavananda Bharati versus state of Kerala एक हिस्टोरिकल वर्डिक्ट है, उसका कहीं ना कहीं वोलेशन करता है। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने कहा कि भाई ब्रॉड बेस्ड एजुकेशन यहाँ पर नहीं दी जाती, math, science, social science study इस तरह के सब्जेक्ट नहीं पढ़ाए जाते। लेकिन आ, कोर्ट ने काउंटर किया कि जो स्टेट का लॉजिक है कि भाई आप एक तरीके से आ, आप इसको स्ट्राइक डाउन कर देंगे उन लोगों को, तो फिर आप गारंटी देते हैं, इंश्योर कैसे करेंगे कि भाई बच्चे जो है वो math, science, social study, language और हिस्ट्री के बारे में पढ़े, यानी रेमेडी नहीं है ये कोई। आ, होना ये चाहिए कि आप ये लेजिटिमेट करें, लीगल करिए कि भाई जितने भी इंस्टीट्यूशन है, भले ही रिलीजियस इंस्टीट्यूशन क्यों ना हो, उनके अंदर कंपलसरी करिए मैथ, साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, कंप्यूटर, इनको आप इम्प्लीमेंटेशन करिए। एनवायरनमेंट एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आज के टाइम पे है, राइट। तो फिलहाल के लिए फ्रीज रहेगा। और कोर्ट ने कहा कि लेजिटिमेट पब्लिक इंटरेस्ट के लिए ज़रूरी है कि आप एजुकेशन के अंदर जो क्वालिटी और स्टैंडर्ड चाहिए उसके लिए एक लॉ बनाइए, प्रॉपरली इम्प्लीमेंटेशन करिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये कहेंगे कि भाई इंस्टीट्यूशन को बंद करके चेंज करिए उनको, तो वो कहीं ना कहीं एक चैलेंजिंग चीज़ें होंगी। इसके बाद आरबीआई की तरफ से एक इम्पोर्टेंट डिसीजन लिया गया। आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है, जिसमें तीन गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, तीन आरबीआई के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, उन्होंने रेपो रेट को फिलहाल अनचेंज रखा। ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बैंकिंग टर्मिनोलॉजीज़ को पढ़ना और उसके बारे में ऑब्जर्वेशन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रेपो रेट जो होती है, जिसके अंदर रीपर्चेजिंग रेट आप कह सकते हैं, जिसमें बैंक्स को जो होते हैं कमर्शियल बैंक्स को लोन दिया जाता है। इसके अलावा रिवर्स रेपो, जब कमर्शियल बैंक के पास पैसा ज़्यादा होता है तो वो आरबीआई के पास अपना पैसा जमा कराते हैं। उन्होंने कहा कि अभी होल्ड पर रखा गया, इसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं किया गया। रेपो रेट अगर बढ़ जाती है तो इसका मतलब लोन महंगा मिल रहा है, रेपो रेट अगर घट जाती है तो उसका मतलब है कि लोन सस्ता मिल रहा है। ये सारी चीज़ें की जाती है मार्केट में इन्फ्लेशन की कंडीशन किस तरीके से, तो उसको ऑब्जर्व करते हुए चीज़ों को डिसाइड किया जाता है। ठीक है, तो ये बताया गया कि फूड प्राइस जो है उसको ध्यान में रखते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया फिलहाल इस चीज़ को लेकर वरी है कि ओवरऑल इन्फ्लेशन जो है वो मॉडरेट है और सेंट्रल बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने डिसाइड किया कि भाई रेपो रेट जो है वो under the liquidity adjustment facility के है, यानी ये 6.5% के आसपास जो है वहीं पर रहेगी, उसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। सातवीं बार ऐसा हुआ जब इसको होल्ड पर रखा गया। इन्होंने क्या बताया, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है इस चीज़ को लेकर फोकस है कि इन्फ्लेशन के जो टारगेट है वो ड्यूरेबल बेसिस पर बने रहे। इन्होंने कहा कि हमने प्रोग्रेस करी है डिसइन्फ्लेशन के मामले में और हमारा टास्क अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। इसके अलावा ये इंश्योर करना कि इन्फ्लेशन के जो टारगेट है उसको प्रोग्रेसिवली अलाइन करें हम टारगेट्स के साथ, ग्रोथ को हम लोग सपोर्ट करें। और मॉनेटरी पॉलिसी में अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा कि फूड प्राइस की अनसर्टेनिटी कंटिन्यू आपको देखने को मिलेगी और आने वाले टाइम में रिकॉर्ड रबी वीट प्रोडक्शन आपको देखने को मिलेगा, जो कहीं ना कहीं हेल्प कर सकता है प्राइस को टेम्पर करने में, प्राइस प्रेशर को टेम्पर करने में। इसके अलावा बफर स्टॉक को ये रिप्लेनिश करेगा, यानी अगर रबी की क्रॉप अच्छी खासी होती है तो जो स्टॉक है बफर स्टॉक वो कहीं ना कहीं फिर से उसी तरीके से होगा। और आने वाले टाइम में नॉर्मल मानसून भी प्रेडिक्ट की गई है, इसका मतलब ये कि एक ये अच्छे साइन है और ओवरऑल इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन जो है फिलहाल कंट्रोल के अंदर है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में हमें अपनी पॉलिसीज़ में ग्रोथ इन्फ्लेशन डायनेमिक्स को ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें, यानी एक तरीके से रेपो रेट या इंटरेस्ट रेट को कैसे डिसाइड करना उसके ऊपर बात की गई है। ठीक है, इसके बाद United Nation Human Right Council ने में जब वोट हुआ इसराइल को लेकर तो भारत ने एब्सटेन किया। भारत कई बार एब्सटेन कर चुका है इसराइल और एक तरीके से, तो ये पूरा मैटर क्या है इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे।
फ्राइडे को एक रेजोल्यूशन लेकर आया गया था United Nation Human Right Council के अंदर, जो ये चाहता था कि इमीडिएटली सीज फायर हो, होना चाहिए इसराइल और गज़ा के बीच में। इसके अंदर ये 47 मेंबर की जो काउंसिल है उसने रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया है, लेकिन भारत ने अब्सटेन कर लिया। अब्सटेन का मतलब है भाई हम ना इस पक्ष में ना उस पक्ष में है। इंडिया ने अब्सटेन किया। तो भारत की तरफ से जो कहा गया कि हमारा जो रेजोल्यूशन है, पहली बात तो अकाउंटेबिलिटी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इससे पहले थ्री दूसरे जो रेजोल्यूशन लेकर आए गए थे जो क्रिटिसाइज़ करते इसराइल को ह्यूमन राइट वायलेशन को लेकर पैलेस्टाइन में, या इसराइल का जो ऑक्यूपेशन है सीरियन गोलन हाइट्स में, या फिर पैलेस्टाइन का जो राइट है सेल्फ डिटर्मिनेशन, इन सब पर भारत ने फेवर में वोट किया था। भारत का पक्ष अगर हम बात करें, भारत आ, किस तरीके से चीज़ों को देख रहा है, देखो इसराइल और हमास के बीच में गज़ा में जो वॉर चल रहा है, भारत ये चाहता है कि फ़िलिस्तीन के राइट्स के बारे में हम समर्थन करते हैं, उसमें डाउट नहीं है, लेकिन जो इसराइल पर टेरर अटैक हुआ था उसको भी कंसिडर किया जाना चाहिए मेनली। और इसी वजह से भारत आप देखेंगे कई जगह पर अपने आप को एब्सटेन करता है या वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेशन नहीं करता है। इसमें कई कंट्री ने फेवर में वोट करा, यानी इसके अगेंस्ट सॉरी वोट किया, वो थे अगर आप ध्यान देंगे इसमें यूएस, जर्मनी और चार और कंट्री थी जो इसमें विरोध में वोट किया। इंडिया, फ्रांस, जापान जैसी कंट्री, तेरह कंट्री ऐसी जिन्होंने इसके अब्सटेंशन किया। Bangladesh, China, Maldives, UAE, Indonesia, इन्होंने फेवर में वोट किया, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में बताया गया, ठीक है। इसराइल को लेकर भारत की दो फॉरेन पॉलिसी बहुत क्लियर आपको नजर आएगी। एक तो हम लोग टू स्टेट सॉल्यूशन पर बात करते हैं कि भाई इसराइल और फिलिस्तीन दोनों को एग्जिस्ट करने चाहिए। दूसरा अगर हम बात करें, हम ये चाहते हैं कि जब आप फिलिस्तीन में ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करते हैं तो जो टेरर अटैक हुआ था इसराइल पर उसके बारे में भी चर्चा की जानी चाहिए, यानी दोनों के बारे में बात होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि वन साइडेड आप चीज़ें करेंगे। तो ये डिफरेंस थोड़ा सा आपको ऑब्जर्व करना है। इसके अलावा पॉलिटिकल न्यूज़ आपको भर भर के नज़र आएगी क्योंकि इलेक्शन हो रहा तो ये बहुत ही नेचुरल सी चीज़ें हैं जो आपको देखने को मिलेगी। आ, इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की आज के The Hindu में बहुत छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी जिसके बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली क्या चल रहा है। जैसे अगर हम बात करें, एक डिबेट ही हो रही है, अभी किसी व्यक्ति ने कमेंट कर दिया था कि भारत की जो ग्रोथ रेट है 2047 तक ये आठ परसेंट के आसपास रहेगी। तो आईएमएफ ने कहा कि ये हमारा प्रेडिक्शन नहीं है। पहली बात देखो, हर साल आठ परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल करना it's not easy, चाहे कितनी भी तगड़ी गवर्नमेंट क्यों ना हो। और दो हज़ार सैंतालीस तक यानी अगले बीस पच्चीस साल तक आप ये ग्रोथ रेट को कंटिन्यू करेंगे, इतना ईजी नहीं होने वाला है। कोई भी सरकार हो, चाहे वो इवन चाइना के लिए बहुत टफ होगा इस तरह की चीज़ अगले बीस तीस साल तक इस तरीके की ग्रोथ रेट को हासिल करना। इसके अलावा वर्ल्ड अफेयर में छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। नॉर्वे ने अपना डिफेंस बजट बढ़ा दिया, साउथ कोरिया फिर से स्पाई सैटेलाइट लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है, यूएस के अंदर इलेक्शन का प्रोसेस चल रहा है। ट्रंप ने कहा कि भाई कन्फ्लिक्ट को ख़त्म करना चाहिए। United Nation Human Right Council ने कहा कि कोई भी कंट्री इसराइल को वॉर या एक तरीके से आर्म सेल ना करे। हिजबुल्लाह जो एक ऑर्गेनाइजेशन है लेबनान में काफ़ी एक्टिव आपको नज़र आएगा, जिसको बैक करता है ईरान। उन्होंने कहा कि ईरान के काउंसलेट पर स्ट्राइक करना जो सीरिया के अंदर हुआ था, इसराइल ने काउंटर किया था, तो ये एक टर्निंग पॉइंट है और इसका बदला जो है इसराइल को चुकाना पड़ेगा। खैर ये सब चीज़ यूएस और चाइना के बीच में दो साल बाद मिलिट्री टॉक्स हुई है। इजराइल सॉरी यूक्रेन रशिया दोनों लड़ रहे हैं, तो आज कुछ स्पेसिफिक नहीं है कि आज क्या हम नया क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है, उस तरह के न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी इस पेज पे। नेक्स्ट पेज पे दो इम्पोर्टेंट है। एक तो अगर आप बात करेंगे जर्मनी के अंदर कैनबीज़ की जो कंजप्शन है वो बढ़ रही थी, तो जर्मनी ने इसको लीगलाइज कर दिया कि भाई 50 ग्राम तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस पेज पे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, वो है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को लेकर। ये साइंस का टॉपिक है, लेकिन ये रिपोर्ट के थ्रू बताया गया। पॉलिटिकल लीडर जो है दुनिया भर के आज के टाइम पे खतरा है जिसको इग्नोर करने, जिस पर बहुत ही कम बात हो रही है, वो है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस करके। ये अनप्रेसिडेंट हेल्थ और इकोनॉमिक कैटास्ट्रोफ क्रिएट कर रहा है। हाई लेवल की टास्क फोर्स ने इसको वार्न किया है, ठीक है भाई। वर्ल्ड आज के टाइम पे लिमिटेड है और क्रिटिकली विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी के हिसाब से रिस्पॉन्ड कर रहा है। जो अर्जेंसी हमें दिखानी चाहिए, जो प्रोपोर्शनेट है या रैपिडली इंक्रीज इंक्रीजिंग थ्रेट है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की वजह से, ये एक तरीके से global steering group of anti microbial resistance ने एक रिपोर्ट पब्लिशिंग पब्लिशिंग के दौरान कहा, रेजिस्टेंस ऑफ एंटी माइक्रोबियल, चाहे वो एंटीबायोटिक्स हो, एंटी फंगल हो, एंटी पैरासाइट हो, ये कहीं ना कहीं हैवोक ऑलरेडी क्रिएट कर रहा है। इसके रिजल्ट जो है वो मैसिव है और अगर आप इसके प्रोडक्ट की बात करें तो ये ह्यूमंस को ट्रीट करने में, एनिमल्स और फूड को ट्रीट करने में यूज़ होते हैं। इसके अलावा एविडेंस क्या है, अगर आप देखेंगे इसमें तो नेचुरल एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं चैलेंज करते हैं। इसके अलावा क्लाइमेट क्राइसिस डेफिनेटली इंक्रीज हो रहा है, इसकी वजह से इन्फेक्शियस डिजीज़ भी स्प्रेड हो रहे हैं जो ड्रग रेजिस्टेंस इन्फेक्शंस को कहीं ना कहीं अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 26 सितंबर को एक इम्पोर्टेंट मीटिंग भी होने वाली है, तो उस हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। माइक्रोब जो है वो उसको कम्प्लीटली आप एडिक्ट नहीं कर सकते कि भाई कुछ सब्सटेंस दे दिया, लेकिन आप देखेंगे जब ये माइक्रोब रेजिस्टेंस करना शुरू करते हैं तो ये ड्रग जो अवेलेबल है उस कॉन्टेक्स्ट में इन्फेक्शन को ट्रीट करना सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस से ऑलरेडी अगर हम बात करें दुनिया में एक सीरियस ये कोज है डेथ का, जिसकी वजह से 1.27 मिलियन डेथ पर साल हुई है। और अगर आप इसको अनचेक छोड़ देते हैं, प्रॉपर चेक नहीं करते हैं, तो इससे क्या होगा, 2035 तक एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी 1.8 ईयर कम हो जाएगी और अनप्रेसिडेंट हेल्थ केयर कॉस्ट बढ़ेगी विद इन ए डिकेड, जिसमें 412 बिलियन डॉलर की एडिशनल हेल्थ कॉस्ट बढ़ेगी। चार सौ तिरालीस बिलियन डॉलर पर ईयर जो है वो लेबर प्रोडक्टिविटी ख़त्म होगी। ये ग्लोबल स्टीयरिंग ग्रुप का एक ऑब्जर्वेशन है। अगर आप इसको चार पॉइंट में रखेंगे, एक तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पर बात नहीं हो रही है, ये सीरियस कॉज ऑफ कंसर्न है। दो चीज़ें और बढ़ेगी, एक तो कॉस्ट बढ़ेगी और दूसरा प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। यानी चार इंपॉर्टेंट रिलेशन है इस एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के साथ कि जिस तरीके से चीज़ें बदल रही है, मौसम बदल रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो ये हेल्थ को लेकर भी कई सारे कंसर्न जो है वो रेज करेगा, राइट। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।